एक कुख्यात गैंगस्टर जेल में रहकर बड़े-बड़े नेताओं की हत्या करवा देता है, लेकिन उसका कोई कुछ नहीं उखाड़ पाता। इसी साल 14 अप्रैल को मुंबई में सलमान खान के घर के बाहर जब फायरिंग की घटना हुई तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा था कि इसमें जो भी शामिल है उसे मिट्टी में मिला देंगे, उखाड़ कर फेंक देंगे। उन्होंने यहां तक कहा कि हम किसी की भी मुंबई में दादागिरी नहीं चलने देंगे। लेकिन मुख्यमंत्री शिंदे के इस दावे के 6 महीनों के भीतर ही उसी लॉरेंस गैंग ने एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी, जिसके बाद सीएम शिंदे का यह पुराना वीडियो खूब वायरल हो रहा है।
जो भी शामिल है उसको पूरी तरह मिट्टी में मिला देंगे, उखाड़ के फेंक देंगे। या किसी की दादागिरी हम चलने नहीं देंगे। जब ये हादसा हुआ था किसी को बख्शा नहीं जाएगा। इसमें अभी कोई गैंग वांग नहीं है, ये पूरा अंडरवर्ल्ड खत्म हो चुका है। ये उखाड़ के फेंक देंगे और उनको पूरी गैंग को मिट्टी में मिला देंगे।
गुजरात के अहमदाबाद की साबरमती जेल में बंद lawrence bishnoi ने इस वारदात को कैसे अंजाम दिया, उसने कैसे प्लान बनाया, उसने कैसे शूटर तैयार किए, इस पर खूब चर्चा हो रही है। लेकिन इस घटना के बाद लॉरेंस गैंग को खत्म करने के नेताओं के दावे भी लगातार सामने आ रहे हैं। 6 महीने पहले शिंदे का दावा था जो फेल हो गया है और अब pappu yadav का एक बयान सामने आया है। pappu yadav ने कहा कि अगर कानून अनुमति दे तो 24 घंटे में इस lawrence bishnoi जैसे 2 टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। उन्होंने कहा कि कभी मूसेवाला, कभी करणी सेना के मुखिया और अब एक उद्योगपति राजनेता को मरवा डाला। एक अपराधी जेल में बैठकर चुनौती दे रहा है, लोगों को मार रहा है, सब मूक दर्शक बने हुए हैं। अगर कानून अनुमति दे तो 24 घंटे के अंदर इस lawrence bishnoi जैसे अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या की जिम्मेदारी lawrence bishnoi gang ने ली है। पुलिस ने अब तक 3 शूटरों की पहचान की है। इस वारदात के बाद एक फेसबुक पोस्ट भी सामने आया था जिसमें सलमान खान का जिक्र था। सलमान खान को धमकी देते हुए इस पोस्ट में लिखा गया था, सलमान खान, हम ये जंग चाहते नहीं थे, पर तुमने हमारे भाई lawrence bishnoi का नुकसान करवाया। आज जो बाबा सिद्दीकी की सराफत के पुल बांधे जा रहे हैं, वो एक टाइम में दाऊद के साथ मकोका एक्ट में था। उसके मरने का कारण दाऊद को Bollywood, राजनीति और प्रॉपर्टी डीलिंग में जोड़ना था। इसके अलावा lawrence bishnoi gang ने धमकी देते हुए कहा कि जो भी सलमान खान और दाऊद गैंग की हेल्प करेगा वो अपना हिसाब किताब लगा के रखना। हमने पहले वार कभी नहीं किया। इन तमाम धमकियों वारदातों से फिलहाल पूरा Bollywood डरा हुआ है, लेकिन जेल से lawrence bishnoi ये सब कैसे कर रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। इस खबर पर इतना ही। देखते रहिए India.com।